वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. और आज हमारी इस महीने का लास्ट दिन है। अभी कुछ दिन पहले मैं आपको हैप्पी न्यू ईयर बोल रही थी और अभी देखिए कुछ दिन बाद ही सीधा जो है हमारा ये मंथ भी एंड हो गया। तो वही है, देखो यार टाइम बहुत जल्दी जल्दी निकल रहा है, अपनी पढ़ाई बहुत टाइम से कंप्लीट करते रहो, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा जल्दी जल्दी कोशिश कीजिए कि हम लोग फटाफट से अपने सिलेबस को कंप्लीट करते रहें। तो वही हम लोग भी इसमें आगे अप, अपना ये कंप्लीट करते हुए इसी सीरीज का लास्ट देखते हैं। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए आप इस ग्रुप को ज्वाइन भी कर सकते हो, आपको सारी इन्फॉर्मेशन हर एक चीज इसी ग्रुप में आराम से यहाँ पर मिलती जाएगी, ठीक है। और साथ ही साथ ये है आपका टेलीग्राम चैनल, इसको भी आप ज्वाइन करके जो भी इंफॉर्मेशन आप लेना चाहते हैं वो आप इजीली इसी पे ही सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। बाकी आते हैं हमारे आज के इंपॉर्टेंट फाइव आर्टिकल्स पे। जीआई पोटेंशियल, भौगोलिक संकेतक, संकेतक होते हैं ना जीआई टैग्स, उनके बारे में देखेंगे। वैष्णविट लेगेसी, चाइल्डहुड कैंसर, एक फेलोशिप प्रोग्राम है वैभव के नाम से, प्रीलिम्स के लिए बहुत जरूरी है। और ऑटोनॉमी। तो सबसे पहला आर्टिकल है हम लोगों का, वो है अनलीशिंग जीआई पोटेंशियल। देखिए इस बात को तो आप सभी लोग जानते हैं कि जीआई टैग्स इंडिया में खूब दिए जाते हैं ताकि कल्चर और नॉलेज को एक जगह की आराम से अच्छे तरीके से प्रिवेंट किया जा सके, ये तो आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो हमारी जीआई टैग्स हैं ये एक प्रोडक्ट को दिए जाते हैं उसकी यूनिकनेस को देखते हुए। जैसे अगर मैं आपको बोलूं, अभी मैं आपको बोलूं मशरूम या मैं आपको बोलूं केसर, सैफरॉन, ये सुनते ही आपके दिमाग में सबसे पहले कौन सी स्टेट की पिक्चर बनेगी? Union territory of Jammu Kashmir बनेगी ना। सेम उसी प्रकार से ये जीआई टैग्स, जीआई टैग्स आपको एक जगह पे पहचान देते हैं उस, उसके ओरिजिन की, मतलब वो वहां की ट्रेडिशनल प्रैक्टिस के रूप में जानी जाती है, ठीक है। नॉन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो हमारे हैंडीक्राफ्ट होते हैं, कुछ वियरेबल आइटम्स होती हैं, मटेरियल्स होते हैं, उन वो भी इसी में ही आते हैं। तो जीआई टैग्स जो है ये 1999 पे आए थे। इंडिया ने डब्ल्यूटीओ की ट्रीटी साइन की थी, डब्ल्यूटीओ की ट्रीटी के बाद ही इस जीआई टैग्स को जो है वो इंडिया में लेकर के आया गया है, ठीक है। और 46% ही जीआई टैग्स सिर्फ अप्रूव होते हैं, ऐसा नहीं कि जितने भी एप्लीकेशंस आती है सभी को अप्रूव कर देते हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं होता।
ठीक है, तो उस हिसाब से यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 46% एप्लीकेशन ही अप्रूव हो पाती है, तो स्ट्रिक्ट रूल्स हैं काफी ज्यादा। ठीक है, तो ये बात भी आपको समझनी है। GI tags ministry of commerce and industry जो है वो प्रोवाइड करती है। और जर्मनी जीआई टैग्स में सबसे ज्यादा आगे लीड कर रही है, 15,000 से भी ज्यादा जीआई टैग्स हैं। चाइना के पास 7,000 से ज्यादा है इस डेटा के हिसाब से। ठीक है, पूरे जितने भी जीआई टैग्स हैं पूरे वर्ल्ड में, उसमें सबसे ज्यादा जीआई टैग्स वाइन और स्पिरिट को दिए गए हैं। ठीक है, इंडिया में सबसे ज्यादा जीआई टैग्स दिए गए हैं हैंडीक्राफ्ट्स को, उसके बाद फिर एग्रीकल्चर को। ये भी आपको डेटा पता होना चाहिए, ये 2020 का डेटा है, मैं ये नहीं कह रही कि ये डेटा चेंज नहीं हो सकता, पर प्रेजेंटली यही डेटा है, ये आप लोगों को याद में रखना है। ठीक है ना, ये चीज दिमाग में आपको एकदम क्लियरली होनी चाहिए। और साथ ही साथ इंडिया में जितने भी जीआई टैग्स दिए जाते हैं वो हर 10 साल में रिन्यू होने होते हैं। गवर्नमेंट भी यहाँ पर जीआई टैग्स जैसे प्रोडक्ट को, जो ओरिजिनल प्रोडक्ट्स हैं वहाँ के, उनको प्रमोट करने के लिए स्टेप्स ले, मोर कमोडिटीज को जीआई टैग्स में लेके आए। इंडिया में अगर बात करूँ तो maximum GI tags Karnataka, UP, Kerala, Tamil Nadu, इन स्टेट्स को, इन स्टेट्स के पास आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ये सब फैक्ट्स हैं आपको जो लर्न करने हैं, आपको जो जो पता होने चाहिए। ठीक है, department of promotion of industrial trade जो है वो यहाँ पे जीआई टैग्स को यहाँ पर देता है, तो उन्हीं की जिम्मेदारी होती है जीआई टैग्स को यहाँ पर देने की। देने का मेरा मतलब है यहाँ पर कि आपको प्रोवाइड करने की, कि वो आपको मंजूरी देते हैं। चेन्नई में रजिस्ट्री है, चेन्नई के रीजन में ही ये सारी चीजें जो है वो प्रोवाइड की जाती हैं। तो ये सब फैक्ट्स थे जो आप लोगों से पूछे जा सकते हैं जीआई टैग के बारे में। Is this clear everyone? GI tags बढ़े आगे, बढ़े इसके बाद सेकंड आर्टिकल की तरफ। सेकंड आर्टिकल है वैष्णवाइट लेगेसी अनियति सत्र। ठीक है, अब ये क्या है? रिसेंटली श्री श्री अनियति या अनियति सत्र जो है वो न्यूज में थे, क्योंकि वो कहाँ पे गए हैं? वो यहाँ पर एक इलेक्शंस की रैली में यहाँ पर गए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो भी मतलब एक तरीके से अपना वो दिखाने के लिए, अपना बेटरमेंट दिखाने के लिए प्ले में वो यहाँ पर गए हैं। श्री श्री अनियति सत्र जो कि, अ, thirty five, three fifty year old Vaishnavi monastery है, वैष्णव मठ है, जो कि मजूली जिले असम में, मजूली सुना है? मजूली जो वहाँ की एक ब्रिज भी है, है ना, रिवराइन ब्रिज भी है, आइलैंड टाइप है वहाँ पर एक। ठीक है, अभी श्री श्री अनुति सत्र जो है वहाँ पर विजिट हुई है एक पॉलिटिशियन की, इसलिए ये चीज पूरा न्यूज में है। तो हमसे ये पत-, पूछा जा सकता है कि श्री श्री अनियति सत्र जो है वो चर्चा में है तो ठीक है, लेकिन इसके पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है? तो क्योंकि देखो भाई है कहाँ लोकेशन, लोकेशन कौन सी है? आसाम। ठीक है, पहली चीज। दूसरा ये है कहाँ पर? आसाम में मजूली। मजूली और किसके लिए फेमस है? रिवर के ऊपर बना हुआ आइलैंड भी है, ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर ही बना हुआ है। तो अनियति सत्र जो है वो बहुत पुरानी यहाँ पर अहोम किंगडम के एक राजा थे जयध्वज, उनके द्वारा बनाई गई थी। और उसके बाद जो अहोम डायनेस्टी के राज सत्र है उनमें से एक यही वाली सत्र भी है, जहाँ पर जो है आपको वैष्णव को मानने वाले मिलेंगे, मतलब वो ब्रह्मचारी पूरी तरह से भगवान कृष्ण में लीन होकर के सांसारिक मोहमाया से दूर होकर के मॉन्क्स बने हुए हैं। ठीक है, मॉन्क्स यहाँ पर शंकरादेव के अंडर ही ट्रेन किए जाते हैं और कृष्ण जी को, कृष्ण भगवान को यहाँ पर गोविंदी महाप्रभु के रूप में खूब पूजा जाता है। ठीक है, सत्रा कहते हैं वहाँ पे जो आर्ट एंड कल्चर परफॉर्म की जाती है, वहाँ पे खूब जो है वो प्लेस भी, फेस्टिवल्स भी खेले जाते हैं, जैसे कि रामलीला, रासलीला, ठीक है, सॉरी रासलीला, रामलीला नहीं, सॉरी, ठीक है, जन्माष्टमी। तो कृष्ण जी से जुड़े हुए सारी चीजें वहाँ पर जो है वो देखी जाती है, खेली जाती हैं, फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है भाई, तो श्री श्री अनौती सत्र मजूली में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि कहाँ पे है, क्या लोकेशन है, ये सब चीजें पूछी जाती हैं, लोकेशन और कुछ ना कुछ इससे जुड़ा हुआ एग्जाम में हमारे डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा। ठीक है, एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन आएगा, आप लोगों को सीधा सीधा लर्न करना है कि ये ये चीजें हैं इसके अंदर जो जो हमसे पूछी जा सकती हैं। बढ़े आगे, नेक्स्ट बढ़ते हैं हमारे थर्ड आर्टिकल की तरफ। थर्ड आर्टिकल है चाइल्डहुड कैंसर कॉन्डोर्डम, मतलब कि बचपन में होने वाले बच्चों को जो है ना, हम बस बहुत कहते हैं कि कैंसर होने के डिफरेंट डिफरेंट रीजंस होते हैं, तो बच्चों में कैंसर होने का रीजन क्या है, बच्चों में यहाँ कैंसर होने के रीजंस उसके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे कि स्टूडेंट्स में, बच्चों में क्या होता है। ल्यूकेमिया बच्चों में बहुत कॉमनली देखा जाता है, जीरो से नाइनटीन इयर्स की एज ग्रुप में। ये डेटा यहाँ पर लिया गया है जिसमें कैंसर केसेस बच्चों में काफी बढ़ते हुए दिखे हैं और सबसे जितने भी कैंसर उसमें से हाफ कैंसर तो ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया क्या होता है, ब्लड कैंसर। ठीक है, आप पढ़ सकते हो यहाँ पर भी। सो ल्यूकेमिया जो है यहाँ पर ये जो एक कैंसर का ग्रुप रहता है, इसमें मेल्स में ये ज्यादा कॉमन देखा गया है। ठीक है, कई जगह पे रिवर्स भी है, लेकिन मेल चिल्ड्रन की प्रपोर्शन यहाँ पे ज्यादा देखी गई है कैंसर के मामले में। ठीक है, ग्लोबल कंपैरिजन देखें तो सबसे ज्यादा ल्यूकेमिया और बोन कैंसर के केसेस ज्यादा देखने को मिलते हैं और सीएनएस ट्यूमर जो होता है उसके भी केसेस देखने को मिले। तो ट्रायल्स में ये सारी चीजें पता चली हैं। हम लोगों को बस इसका जो डेटा है वो पता होना जरूरी है कि क्या डेटा में हम लोगों के सामने निकल के आया है कि कितने कैंसर के केसेस और कितना क्या है। ठीक है, तो जितने भी कैंसर के केसेस हैं उसमें से एलएमआईसी की रिपोर्ट के हिसाब से सबसे ज्यादा बर्डन इसी के ऊपर है और इसकी स्टडी को हम ऑन्कोलॉजी कहते हैं, जिसमें कैंसर की पूरी एक स्टडी की जाती है। हमारे इंडिया में भी आईसीएमआर ने इसके लिए एक अलग से बनाया था programme, national cancer registry programme, जिसमें जो भी कैंसर से जुड़ा हुआ रिसर्च वर्क है वहीं पे किया जाता है। ऑन्कोलॉजी की research work, training units, paramedic सब कुछ यहाँ पे देखा जाता है। इसके लिए अवेयरनेस भी खूब की जाती है, कैंपेन चलाए जाते हैं ताकि लोगों को कैंसर के बारे में अवेयर किया जा सके। लेकिन वही है कि ये ट्रीटमेंट थोड़ा एक्सपेंसिव भी होता है। इंडिया में इस चीज को पूरी कोशिश की जाती है कि इस ट्रीटमेंट को अफोर्डेबल के रूप में कहीं से लेकर के आ सके। ठीक है, बढ़ते हैं इसके बाद आगे। फोर्थ, वैभव फेलोशिप, मैंने बताया ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैभव जो प्रोग्राम है वो याद रखिएगा, रिसर्च वर्क है साइंटिस्ट को लेकर के। साइंटिस्ट को यहाँ पर जो है इंडियन साइंटिस्ट को पूरे वर्ल्ड में रिसर्च के लिए यहाँ पे भेजा जाएगा। इसकी फेलोशिप प्रोग्राम जून 2023 में शुरू हुआ है, जो कि ministry of science and technology ने स्टार्ट किया है। वैभव प्रोग्राम पूरा ओपन तरीके से कोलैबोरेशन करते हुए स्टार्ट किया जाएगा, जिसमें तीन साल के लिए हमारे साइंटिस्ट को यहाँ पर जो है वो भेजा जाएगा। उनको स्टाइपेंड भी मिलेगा चार लाख रुपए पर मंथ का, जिसमें उनका इंटरनेशनल डोमेस्टिक सब कुछ यहाँ पे कवर अप किया जाएगा। इंडिया में रह रही हैं, बाहर जा रही हैं, हर चीज स्टार्ट की जाएगी। ठीक है, सो ये पूरी जो है इंडियन साइंटिस्ट की पूरे वर्ल्ड में जितनी भी यहाँ पर साइंटिफिकली नॉलेज है उसको टैप करने के लिए इस प्रोग्राम को पूरा स्टार्ट किया गया। सो इसको भी आप लोग अपने नोट्स में लिखेंगे, ऐड करेंगे, एग्जाम में पूछा जाता है इससे भी। ठीक है भाई, और आज का लास्ट है हमारा driving autonomy forward. Driving autonomy forward क्या है? एक एडवांस्ड कार का सिस्टम है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का एक है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम। क्योंकि ड्राइविंग जो है वो आज के टाइम पे जितना भी एनवायरनमेंट है उसमें इंडिया ने एक नया यहाँ पर सिस्टम स्टार्ट करा है, ड्राइवर को असिस्ट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम रहेगा व्हीकल्स के अंदर, जिसमें कैमरा, रेडार, अल्ट्रासोनिक सेंसर सब कुछ यहाँ पे कार के लिए अंदर ही रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो ऑटोमेशन है उसमें रखा जाएगा जीरो से five, fully manual, fully autonomous, इस तरीके से किया जाएगा सोसाइटी में पूरे कार्स को इस तरीके से डिवाइड करके। ठीक है, और ये यूएस की डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ने स्टार्ट किया है। लेवल वन में व्हीकल में ऑटोमेटेड सिस्टम रहेगा, लेवल टू में पार्शियल रहेगा, लेवल थ्री में कंडीशनिंग, वही करते करते ऐसे बढ़ेगा। एडास कहते हैं इसको, जिसमें एडास में जो है ये चीजें हमारी ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री इसको मैंडेटरी करने की कोशिश कर रही है कि इस चीज को हम लेकर के आए, प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करें इसको।
ठीक है, तो एडास सिस्टम में वही जो है, कहीं पर भी कोई कमर्शियल व्हीकल है कुछ भी है तो उसको यहाँ पर स्टॉप किया जा सके। ये बेसिकली इसका ऑब्जेक्टिव है कि हम लोग प्रिवेंट कर सके हमारे एक्सीडेंट्स को और व्हीकल कल्चर को नॉर्मलाइज कर सके। ठीक है भाई, तो इतना ही याद रखना है, इसमें डिटेल में नहीं पूछेगा। जिसके पहले के चार आर्टिकल थे उसमें जो फैक्ट्स बताए ना वो आपसे डिटेल में पूछे जाएँगे, वो आप लोगों को ज्यादा पढ़ के जाने हैं। ठीक है, जैसे अब आज का क्वेश्चन कावेरी रिवर पे है, आप लोगों को पता तो होगा ही कावेरी रिवर कहाँ से निकलती है, तला कावेरी कर्नाटका से जो है ओरिजिनेट होती है। अब यह आता है कि भाई कावेरी रिवर जो है, कावेरी बेसिन कर्नाटका और तमिलनाडु में मेजर फ्लो करती है, है ना, ब्रह्मगिरी रेंज से निकलती है, बहुत ऊंचाई से ऊपर से आती है और 800 किलोमीटर बहते हुए चलती है। और आप यूँ कह लो कि गोदावरी और कृष्णा के बाद थर्ड लार्जेस्ट रिवर है ये साउथ इंडिया की, और तमिलनाडु की लार्जेस्ट रिवर, याद रखिएगा। ये थर्ड पॉइंट तो बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है, गोदावरी और कृष्णा के बाद ये थर्ड लार्जेस्ट है। अगर मैं आपको और फैक्ट्स बताऊँ तो तमिलनाडु की ये लार्जेस्ट रिवर में काउंट होती है। इसे कई बार जो है इसका एंशिएंट नेम पोन्नी भी लिखा जाता है, जो हमारे एंशिएंट टेक्स्ट हैं। Golden mother, Ponni, golden mother के नाम से भी इसको जाना जाता है। क्लियर हुआ? बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है जैसे कि हारंगी, हेमवती, शिमशा, अर्कावती, ये लेफ्ट साइड से जुड़ने वाली सैक्रेड रिवर है, मदर कावेरी के नाम से जानी जाती है, एग्रीकल्चर परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, मैक्सिमम जो ये फ्लो करती है, मैक्सिमम फ्लो करने वाला एरिया तमिलनाडु, उसके बाद कर्नाटका, फिर केरल और पुडुचेरी। यहीं में तो डिस्प्यूट चल रहा था आपस में, तो ये है इनका सेम सीक्वेंस। ठीक है, कहाँ ज्यादा फ्लो करती है, मैक्सिमम फुट, अ, ड्रेनेज एरिया। उसके बाद वहाँ पर एक फॉल्स भी बने हुए हैं जिसका नाम है शिवाना समुद्र, समुद्र, शिवना समुद्र फॉल्स। ठीक है, वो भी बने हुए हैं कौन से रिवर पे, कावेरी रिवर पे, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और कई बार तमिल संगम लिटरेचर में जो है कावेरी रिवर का नाम बहुत डिटेल में लिखा गया है। संस्कृत में जो नाम है कावेरी रिवर का वो है सांकेती, लेकिन अभी तो आपको यही याद रखना है, यही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ठीक है, तो ये कावेरी रिवर के बारे में थोड़े से फैक्ट्स थे। अब कावेरी बेसिन यहाँ पर वो देख लीजिए, फैक्ट्स जो है वो ठीक ही लिखे हुए हैं ऑलमोस्ट। यहाँ पर आप पढ़ेंगे थर्ड स्टेटमेंट इसमें ठीक लिखी है, ये I don't know इसमें क्यों मैंने गलती कर दी, यहाँ पर ध्यान नहीं दिया, पर इसमें थर्ड स्टेटमेंट ठीक लिखी हुई है। The Kaveri River is not the third largest river in southern India. It is not the largest state in Tamil Nadu. ठीक लिखा हुआ है। It is third largest after Godavari and Krishna. Third statement भी ठीक है, मिस्टेक हो गया कहीं पर। ठीक है, कावेरी बेसिन जो है उसमें काफी वेजिटेशन लॉस हुआ है, ये न्यूज में था। कर्नाटका में भी यहाँ पर काफी ज्यादा डिक्लाइन हुआ है नेचुरल वेजिटेशन में, ये सब बातें न्यूज में थी। ठीक है, चलो ऐसी सेकंड क्वेश्चन देख लो। बन्नी, बन्नी ग्रासलैंड्स कहाँ बने हुए हैं? ये गुजरात में आपको मिला है, बन्नी। बन्नी नाम तो सुना ही होगा, बन्नी थारो चाँद सरीसो मुखड़ो है, लेकिन वैसे तो वो राजस्थान का सॉन्ग है, बट स्टिल आप थोड़ा सा रिलेट कर लो, पास में ही है गुजरात भी। तो बन्नी ग्रासलैंड गुजरात में है, ग्रेट रन ऑफ कच्छ में, ठीक है। लार्जेस्ट ग्रासलैंड है पूरे एशिया का। 45% गुजरात की जो पैस्चर्स हैं वो इसी ग्रासलैंड में ही रहती हैं। काफी बड़े एरिया में फैला हुआ है ग्रासलैंड, और यहाँ पर आपको बन्नी नाम से ही रखा, मतलब नाम रखा गया है। और काफी ज्यादा ये रेनफॉल पे डिपेंडेंट रहता है। यहाँ पर अच्छी खासी आपको plants, animals, birds, mammals, reptiles की स्पीशीज अच्छी खासी मिलेंगी, ठीक है। जो हमारा एनजीटी है ना, एनजीटी तो आपने सुना ही होगा। एनजीटी जो है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल 2010 वाले में जो बना था, उन्होंने ये भी बोला है कि बन्नी ग्रासलैंड को प्रॉपरली डीमार्केट करो। डीमार्केशन का मतलब होता है उसकी बाउंड्री पूरी डिफाइन करो प्रॉपर तरीके से, ठीक है। डिफाइन करनी बाउंड्री जरूरी है, ठीक है, ऐसा भी बोला गया था। तो यहाँ पर अभी एक्चुअली हुआ भी था, ये अभी न्यूज में इसलिए भी थी क्योंकि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है ना, उन्होंने बन्नी ग्रासलैंड के ऊपर एक बुक रिलीज करी है, एक पैम्फलेट रिलीज करा है जिसका नाम है बर्ड्स ऑफ बन्नी ग्रासलैंड। तो वो इसलिए काफी ज्यादा न्यूज में चल रहा था, इसलिए मैंने सोचा आपको मैं एक क्वेश्चन के फॉर्म में पूछ लूँ। तो सारी स्टेटमेंट्स ऑलमोस्ट ठीक ही लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हो। ग्रेट रन ऑफ कच्छ में है, लार्जेस्ट एशिया का है, ठीक है, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के रूप में आ गया था ये पहले, और अब इसको बर्ड्स एरिया भी कहा जाता है, और अभी इसके नाम पे ये बुक भी रिलीज की गई है, ठीक है। एक चीज और याद रखना, ये जो पूरा ग्रासलैंड है ना, ये पूरा एरिया जो है ये सॉल्ट टॉलरेंट में काउंट होता है। ये पूरा एरिया सॉल्ट को टॉलरेट कर पाता है, इसको हम क्या कहते हैं, हेलोफाइट्स। जो सॉल्ट टॉलरेट होते हैं वो हेलोफाइट्स कहलाते हैं, जैसे कि मैंग्रोव्स भी हेलोफाइट्स में ही काउंट किए जाते हैं। क्लियर हुआ? ऐसे ही अब अगला क्वेश्चन आता है यूडीएचआर के ऊपर। आपको बताना है यूडीएचआर जो है उसका क्या सिग्निफिकेंस है। वैसे तो देखिए लास्ट क्लास में मैंने आपको यूडीएचआर के बारे में पूरा एक्सप्लेन किया था कि यूडीएचआर क्या है, कब बनाए गए थे, ये सब कुछ मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। अब आपको यूडीएचआर के बारे में बताना है कि यूडीएचआर जो बने हुए जो हैं राइट्स का पूरा, इनका क्या सिग्निफिकेंस है आज के टाइम पे। तो आपको एक्सप्लेन करना है सिग्निफिकेंस के बारे में, ठीक है। इजी है, कोई डिफिकल्ट पॉइंट नहीं है, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हो। मैंने लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन भी किया था इसके बारे में पूरा, इसके बारे में पूरी पूरी चीजें मैंने लिखी हुई हैं, ठीक है। तो वो भी आप लोग एक बार रिवाइज करिएगा पिछली वीडियो से। तो यूडीएचआर के बारे में मैंने पूरा एक्सप्लेन करा है, राइट एवरीवन, तो उसको भी आप लोग देखते रहिएगा।
सो ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस, आर्टिकल्स और ये सारी चीजें जो हमसे एग्जाम में बनेंगी, सीधा एग्जाम में सीधा पूछी जाती हैं ये चीजें। So that's how you are going to learn these points, these articles, and very very important. जितना भी हमने आज चीजों के बारे में पढ़ा है सब हमारे लिए इम्पोर्टेंट बन जाएगा। सारे के सारे फैक्ट, सारी की सारी चीजें अपने आप में पूछी जाती हैं। ठीक है भाई, लिख लीजिएगा इनको जरूर। चलो भाई, मिलते हैं आपको फरवरी में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।